महिला के साथ खड़े हैं या बचाने वाले के साथ खड़े हैं, ये सोचना, निर्धारित करना बहुत बहुत आवश्यक है। मैं सीधा रुख करता हूं Hajik Khan साहब आपका, और फिर Gaurav Bhatia और आचार्य प्रमोद कृष्णम और तस्लीम रहमानी आपके पास आऊंगा, अजय आलोक आपके पास आऊंगा। Hajik Khan बताइए क्या कहेंगे, ये वीडियो सामने आया है, वीडियो के बाद ये गवाही भी सामने आई है, वीडियो के अंदर लोग पुलिस वालों की लिंचिंग हो रही है।
देखिए वीडियो
इसी स्टूडियो में बैठकर आप लिंचिंग लिंचिंग चिल्लाते थे, पुलिस वालों की लिंचिंग क्यों करी गई?
देखिए पुलिस की लिंचिंग हो या जनता की लिंचिंग हो, दोनों ही देशद्रोही हैं जो, जो देश के हित में नहीं है। नंबर एक बात मैं ये कहूँगा कि कोई हिंदू इस बात पर खुश हो कि किसी मुसलमान का कत्ल कर दिया, या कोई मुसलमान इस बात पर खुश हो कि किसी हिंदू का कत्ल कर दिया, मेरी निगाह में वो जानवर हैं, दरिंदे हैं, इंसान नहीं हैं।
ये कौन है जो पत्थर चला रहे हैं?
इंसान जो भी किसी ये जो भी
ये जानवर है कि दरिंदे हैं? ये जो औरतें जिन्होंने आ, कैप, जिन्होंने डीसीपी शर्मा को डीसीपी शर्मा को पत्थर मारे, जिसने हेलमेट गिराई, वो जानवर है, दरिंदे हैं, क्या है? वो किस श्रेणी में आते हैं बताइए?
वो, वो देखिए जो देखिए जो दंगा हुआ उसमें पचास लोग मरे हैं, उन सारे पचास लोग चाहे हिंदू हो मुसलमान, मैं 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 आप आपका जवाब दूंगा सर, आपका जवाब दे रहा हूँ।
या वो शेरनिया है? या वो शेरनिया है? मैं आपसे ना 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 मैं इधर उधर की बात ही नहीं कर रहा।
आप अदर नहीं आपका आ, जी
मैं डीसीपी अमित शर्मा की जिन्होंने लिंचिंग करी, वो शेरनिया है, वो दरिंदे हैं, वो कौन है?
देखिए भारतीय भारतीय संविधान को चाहे वो अधिकारी हो या जनता का आदमी हो, वो अगर अपने हाथ में लेता है वो गलत है।
वो खूनी है। सर
उसको मैं नहीं, मैं दोनों बात कह रहा हूँ, डायरेक्ट जवाब दे रहा हूँ।
इधर उधर की बात मत करिए, सवाल बड़ा डायरेक्ट है। ये जो पत्थर चला रहे हैं भीड़ पर, जिन्होंने कॉन्स्ट जिन्होंने कांस्टेबल रतनलाल को मारा, जिन्होंने कांस्टेबल रतनलाल को मारा,
जो कानून तोड़ रहा है चाहे वो जनता का आदमी हो या सरकारी आदमी हो, दोनों जो मुजरिम हैं। मैं कहता रहा हूँ रतन लाल जी की जो गोली लगी है उस गोली की तहकीकात होना चाहिए इस पर कि वो किसकी गोली लगी है। अगर ल, हाँ, उनके Aar Paar निकल गई गोली, भीड़ की लगी है तो भी कातिल है वो भीड़ के।
किसकी गोली लगी है? इसी भीड़ ने मारा है? पूजा शर्मा ने भी बताया कि 1200 लोग थे, अचानक 30,000 लोग आ गए, वहां तमंचे भी आ गए, वहां चाकू भी आ गए, वहां आयरन रॉड भी आ गई, वहां डंडे भी आ गए।
देखिए हम
बताइए आप।
देखिए मैं ये कहूंगा कि कत्ल के
नहीं मुझे बताइए ना, ये भीड़ कौन है? ये जो तस्वीरों में भीड़ दिख रही है, ये दरिंदे हैं?
ये ये ये, ये तस, बिल्कुल दरिंदे हैं जो दे, देश के संविधान को अपने हाथ में ले, चाहे कोई हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, अधिकारी हो।
और सीए पर जो झूठ बोल रहे हैं वो कितने बड़े दरिंदे हैं जो सीए पर झूठ बोल रहे हैं?
कौन देखिए सी ए पे आपका विरोध पूरी दुनिया में हो रहा है, झूठ बोलना एक अलग बात है, यहाँ दरिंदगी करना, किसी का कत्ल कर देना, मैं ये कहूँगा कि हिंदू हो या मुसलमान हो, दोनों भारत माँ की दो आंखें हैं और उस भारत माँ की आंख को कोई काड़ा करके अगर उस देश के लोगों को नुकसान पहुंचाएगा तो वो देश के संविधान के एतबार से कातिल है, मुजरिम है।
सीए ठीक है, अब मुझे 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 लगा था पूजा शर्मा की गवाही सुनकर आपकी अंतरात्मा, sir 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 ये किताबी बातें मत करिए। भारत माता की दो आंखें हैं, उन दोनों आंखों में से एक को कोई काना कर देगा, एक को कोई आ, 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 नुकसान पहुंचा देगा तो वो कहानी हो जाएगी।
सर ये हकीकत की बात है। ये
देखिए ये किताबी बातें मत करिए, सारी चीजें स्पष्ट होकर एक सेकेंड, नहीं नहीं आपके अंदर क्या भरा हुआ है, आपके साथ हुआ क्या है जो इतना भरा हुआ है आपके अंदर?
अमित जी मेरे अंदर जो भरा हुआ है वो निकलेगा। मेरी कैसेट में अगर सच्चाई भरी है तो सच्ची लिखी हुई, अगर मेरी कैसेट में गलत चीज लिखी है तो गलत निकलेगी।
आपके साथ हुआ क्या है जो इतना भरा हुआ है आपके अंदर? आप ही लोगों में भरा हुआ है बस। मैं Gaurav Bhatia का रुख करता हूं। Gaurav Bhatia.
पूजा शर्मा की गवाही सुनकर मुझे उम्मीद थी कि आज Hajik Khan का दिल भर आएगा और वो बोलेगा कि, वो बोलेंगे कि वाकई जो हुआ वो शर्मिंदगी से ज़्यादा कुछ नहीं है।
मैंने कह दी, तायीद कर दी कि वो शर्मिंदगी ना है सर।
सर सर, अब आपने अपनी बात को रखा। Gaurav Bhatia,
देखिए देखिए, मैं तो सुन रहा था पूजा शर्मा जी को और कहीं ना कहीं दिल दहल जाता है। और एक दो बातें ऐसी लगी जो विचलित कर देंगी हर नागरिक को। इन्होंने उन्होंने कहा कि उस पुलिस अधिकारी का हेलमेट हटाने का प्रयास हुआ, मतलब चाहते थे पत्थर सर पे लगे और उनकी मौत हो जाए।
हटाया गया हेलमेट,
उन्होंने बिल्कुल, उन्होंने कहा कि कहीं ना कहीं भीड़ ने पत्थर और नाइफ, चाकू लेके बाहर आई, ये अपने आप में विचलित करता है।
एक महिला ने हटवाया हेलमेट।
और उन्होंने कहा महिलाएँ तो सामने थी और पीछे से मर्द आ रहे थे हिंसा करने। तो अब मैं पीछे जाता हूँ, जब शाहीन बाग का प्रोटेस्ट हो रहा था तब हम कहते थे ये महिलाओं और बच्चों को सामने क्यों है किया हुआ है, तो ये कहते थे ये नन्ही मुन्नी भोली भाली मासूम महिलाएँ हैं, ये हिंसा नहीं करती हैं। लेकिन आज जो वीडियो ने उजागर कर दिया, ये उतनी नन्ही मुन्नी मासूम भोली भाली है नहीं, ये हिंसा करती हैं, पत्थर मारती हैं। और एक वर्दी वाले अफसर पर हिंसा करना कहीं ना कहीं ज्यादा बड़ा अपराध है, ये इंडियन पीनल कोड भी कहता है। दूसरी बात आप देखिए ये क्यों हो रहा है। कल Rahul Gandhi ने भी इसी तरह की राजनीति करी थी। कल Rahul Gandhi ने एक बड़ा जो है मिसाल रखी कि अगर शाहरुख तुम तमंचा तान दोगे पुलिस वाले पे जो वर्दी में है तो डरना नहीं, मैं तुम्हारे पीछे खड़ा हुआ हूँ, क्योंकि वो मस्जिद गए, लेकिन वो शहीद रतन लाल के घर में अमीर जी नहीं गए, वो अंकित
अब ऐसा कब बोला Rahul Gandhi ने? ऐसा Gaurav Bhatia, ऐसा Rahul Gandhi ने कहा बोला?
जी गौरव जी, चौबीस
अंकित शर्मा के घर में नहीं
ए,
जनवरी को मैं
गए।
ए, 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 एक सेकंड Hajik Khan, आप अपनी टर्न पे बोलिए।
भाग के बात मत कीजिए।
मैं कह रहा हूँ उन्होंने एक संदेश दिया। मैं मैं बिल्कुल, मैंने क्या शब्दों का इस्तेमाल किया अमीश जी, मैंने कहा उन्होंने संदेश दिया। Rahul Gandhi जी जा सकते थे अंकित शर्मा जी के घर, जा सकते थे वो रतन लाल के घर, जा सकते थे वो मिलने डीसीपी से, अमित शर्मा जी से, एसीपी अनुज कुमार से मिलने गए, नहीं गए। तो आज एक सच सामने आ गया है, ये नन्ही मुन्नी नहीं है, ये मासूम नहीं है, ये लोग हिंसा पे भी आ जाएँगी अगर इनको मौका मिलेगा। और वर्दी वालों को ये नहीं छोड़ रहे।
जी
मैं तो जज्बे को सलाम करता हूँ, सेल्फ डिफेंस में गोली चला सकती थी पुलिस, लेकिन इनका संयम देखिए, इनका जज्बा देखिए कि उन्होंने उसके बावजूद गोली नहीं चलाई कि हमारे नागरिक है, कहीं इनकी मौत ना हो जाए।
तस्लीम रहमानी।
ये जज्बा।